नमस्कार दोस्तों, होप आप सब लोग अच्छे होंगे। बहुत दिन हो गए थे आपसे बात करते हुए, आ, थोड़ा बिजी था इलेक्शंस में, आ, तो उस कारण आप लोगों से बात नहीं कर पाया। मार्केट लास्ट वीक बहुत ही अच्छा रहा, बहुत ही अच्छी रैली थी निफ्टी ने, बैंक निफ्टी ने एंड स्टॉक्स ने। आ, मोदी जी का मैजिक स्टॉक मार्केट पे भी चल चुका है। तो अब क्या होगा मार्केट में, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसके लिए अब मैं आपके लिए एक अच्छी एक टेक्निक लेके आया हूँ based on Gann rules, Gann monthly and annual trend change levels. ये हमने पहले भी बहुत डिस्कस किया था, अभी भी हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अ, उसके थ्रू आप कैसे मार्केट में एक अच्छे ट्रेंड स्टॉक को पकड़ सकते हैं, एंड बैंक निफ्टी का एक अच्छा एग्जाम्पल भी है, अ, तो उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। अ, पर एक वर्ड ऑफ क्वेश्चन, देखिए मार्केट बहुत ही अच्छी रैली दे रहा है। अ, ये गलती मैंने 2008 में बहुत की थी, तो उसको मैं आपको रिपीट करना चाहता हूँ कि 2007-8 में स्टॉक्स जैसे अभी भाग रहे हैं उससे भी तेज़ी से भाग रहे थे, you know. अ, अभी तो एक हफ्ते में 20 से 30% चल रहा है, पर उस टाइम तो एक हफ्ते में स्टॉक डबल ही हो जाता था। तो बहुत ही अच्छी रैली चल रही थी, ब्रॉड बेस्ड रैली थी मार्केट में, निफ्टी बैंक निफ्टी रोज ऊपर जा रहे थे जैसे अभी जा रहे हैं। तो दिस बुल मार्केट फेरियोसिटी तो मैं उसकी जैसे नहीं बोलूँगा, क्योंकि वो दिन तो बड़े ही अलग थे। एफ एन ओ के स्टॉक 20-20% तो खुलते ही लग जाता था सर्किट उनमें। तो <clears throat> और कैश के स्टॉक्स में तो आपको you know number of shares were not available, तो that was a different time all together. पर बट अभी टेक्नोलॉजी का इतना इंप्रूवमेंट हो गया है, तो एक ही चीज़ मैं आप सभी लोगों से कहूँगा कि जो भी स्टॉक आपके प्रॉफिट में है, पार्ट बुकिंग जरूर करते रहें। अगर आप पार्ट बुकिंग भी नहीं करना चाहते तो एटलीस्ट जीटीटी ऑर्डर डाल के उसको ट्रेल करते रहें, क्योंकि जब ये स्टॉक गिरने लगेंगे तो मार्केट में ऐसा नहीं कि सिर्फ बुल मार्केट चलेगा, बेयर मार्केट भी आएगा। अब जिस टाइप से हमने बुल मार्केट देखा तो बेयर मार्केट भी बहुत फ्यूरियोसिटी से आएगा, भले ही आपके स्लिप स्लिप फ्लोज कैसे भी हों, because markets are slave to earnings. अगर अर्निंग्स नहीं हो पाई, उतना कैचअप नहीं कर पाया, जिस टाइप से वैल्यूएशन बढ़ गए हैं मिड एंड स्मॉल कैप्स के, तो उसमें बहुत ही अच्छा करेक्शन आएगा। जैसे हमने अक्टूबर में देखा था, 5 दिन में निफ्टी ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट्स गिर गया था। तो सेम चीज हम वापस देख सकते हैं। तो उस कारण आप जब वो स्टॉक्स के प्राइसेस गिर पाएंगे तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर ही नहीं पाएंगे। You know your your mind will not allow you to book profit. देखेंगे कि ये तो डिप है, you will always look for support. जैसे जनरली स्टॉक मार्केट में या, अ, मैंने देखा है कि जब मार्केट बढ़ता है तो आप शॉर्ट करना पसंद करेंगे, और जब मार्केट गिरता है तो आप लॉन्ग करना पसंद करेंगे। हम अगेंस्ट द ट्रेंड ही जाते हैं, हमारा माइंडसेट वैसा ही बना हुआ है। तो इसको हमें पूरा ट्रेन करना पड़ता है अपने माइंड को कि जब तेजी में तेजी के सौदे देखो, मंदी में मंदी के सौदे देखो, बराबर। पर मंदी में प्रॉफिट बुकिंग, मंदी आने से पहले प्रॉफिट बुकिंग या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस डाल दे तो पोजीशन अपना आप कट जाएगी। वरना क्या होगा, ये सिर्फ पेपर प्रॉफिट ही होगा, और जब बेयर मार्केट आएगा ये सब आपके कॉस्ट टू कॉस्ट या कॉस्ट से नीचे भी आ सकते हैं। Bear markets are very very brutal in nature, और वो आने से पहले भनक भी नहीं लगती है। तो एक वर्ड ऑफ क्वेश्चन है कि आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर डालें, पार्ट बुकिंग करते रहें और नई अपॉर्चुनिटी आए तो सब में स्टॉप लॉस के साथ काम करें। हो सकता है बुल मार्केट नेक्स्ट छः महीने भी चल जाए, नेक्स्ट एक साल भी चल जाए, पर अगर हमने ये डिसिप्लिन डेवलप कर दिया तो जब बेयर मार्केट में बदलेगा मार्केट, तब आपको प्रॉफिट बुकिंग करने में या you will have cash in hand to deploy during the bear market. तो ये तो हुआ एक छोटी सी बात। अब हम आ जाते हैं हमारे <clears throat> you know important concept पे टुडे, जो है आपका गैन का monthly and annual trend change level. तो गैन नंबर नाइन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे, तो हमने क्या किया कि नाइन्थ, नाइन्थ मंथ अगर हम देखेंगे तो नाइन्थ मंथ होता है हमारा सितंबर। तो सितंबर मंथ का हम वन से थर्टी तक का ओपन हाई लो क्लोज ले लेते हैं, उसका एवरेज निकाल देते हैं। जैसे ये एवरेज निकला हुआ है एनुअल, ये एम एन एम का है 1578.75, ये लाइन ऑटोमेटिकली ड्रॉ हो जाएगी। अब आप देखेंगे कि जब भी आ, ये थर्ड को 1578 इसने तोड़ा, आ, जैसे ये 50 मिनट्स इसके नीचे सस्टेन हुआ, आप इसका स्टॉप लॉस लगा देंगे 1598, 20 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है और आपका मिनिमम टारगेट होगा double of your stop loss, तो 40 पॉइंट्स आपका मिनिमम होगा। तो 1578 माइनस 40 पॉइंट्स होता है 1538 के आसपास। आ, तो ये देखिए 38 का लो बनाया दो दिन में और एक अच्छा अप मूव आया। उसके बाद अप मूव आया, ये हम नहीं राइट करेंगे, ये एक दूसरा लेवल है सैप लेवल जो मैं बाद में कभी बताऊंगा, पर अभी आप इस पे फोकस करिए एनुअल पे। तो ये देखिए इसके कारण आपका ये अच्छा डाउन मूव आ गया। वापस 1578 पे प्राइस ने रिजेक्ट किया, अब आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 1584 ही, और फिर आप राइट कर सकते हैं। थ्री टू फाइव परसेंट का मूव आराम से मिल जाता है, ज़्यादा भी मिलता है पर मिनिमम मैं बोल रहा हूँ। फिर इसमें it's not a holy grail again, यहाँ पे वापस इसने टच किया, हम शॉर्ट गए थे, आ, उसका स्टॉप लॉस हिट हो गया, फिर हम लॉन्ग गए, उसका भी स्टॉप लॉस हिट हुआ क्योंकि ये इसके ऊपर नेक्स्ट दिन नीचे आ गया, और फिर एक अच्छा अप मूव, डाउन मूव आया, आ, ये भी कुछ खास नहीं था, दो बार आपका यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हिट हुआ और फिर ये 1578 के ऊपर गया, फिर मार्केट ने एक वापस एक अच्छी रैली दी है। तो एक सिंपल सा तरीका है आपका annual trend change level use करने का। मंथली लेवल्स क्या होते हैं, zero to ninth of every month, first, first October, जैसे अभी अब मुझे दिसंबर का बनाना है तो मैं नवंबर का फर्स्ट से नाइन्थ तक का ओपन हाई लो क्लोज लूंगा। जैसे इसका ओपन है 1464.9, लो है 1450, और नाइन्थ को इसने टॉप बनाया था तो नाइन्थ को इसने हाई बनाया 1558 और क्लोज है 1552। तो आप इन चारों को आप लीजिए, डिवाइड बाय फोर कर दीजिए, जैसे मैंने इधर डाल के रखा है 1464, 1450, 6025, इसका एवरेज होगा 1506.41 और यही आपका मंथली ट्रेंड चेंज लेवल हो गया। अब ये देखिए मंथली ट्रेंड चेंज लेवल के ऊपर ही चल रहा था तो हमें मौका नहीं मिला, तो इस बार हम मंथली से नहीं कर पाए इस स्टॉक में, पर एम एन एम में हमने एनुअल के हिसाब से कर लिया। तो हम दोनों लेवल साथ में डाल के रखते हैं। अब जैसे बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं, बैंक निफ्टी ने क्या किया था, ये देखिए यहाँ पे आपका नाइन्थ को आ गया था आपका मंथली ट्रेंड चेंज लेवल जहाँ 43211। अब क्या हुआ, बैंक निफ्टी कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, इसने आपको ट्वेंटी सेकेंड नवंबर को इसने 43230 का लो बनाया और वहाँ से देखिए कितनी अच्छी रैली आई है आपको। तो मंथली ट्रेंड चेंज लेवल से ही इसने रिवर्स किया, फिर इसने एनुअल को भी तोड़ा। ये बिग गैप अप से पहले अगर आपको ट्रेड में जाना था तो ये देखिए आपका यहाँ पे एनुअल में आ गया और उसके बाद स्टॉक ने कितना अच्छा, ये बैंक निफ्टी ने बहुत ही अच्छा अपमूव दिया। उसी तरह से निफ्टी पे चल चलते हैं। निफ्टी ने देखिए एनुअल में आपको कोई भी ट्रेड, मंथली में कोई भी ट्रेड नहीं दिया, इसलिए हम दोनों का कॉम्बिनेशन एकदम पास में रखते हैं कि एनुअल में कोई भी ट्रेड नहीं दिया। फिर मंथली में देखिए यहाँ पे आपको ट्रेड मिल गया था, राइट करें राइट करें, इस कैंडल के लो का आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। मार्केट कुछ भी नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, फिर ये ब्रेकआउट दिया और देखिए कितना अच्छा अपमूव आया। तो इस तरह से आप ये एनुअल और मंथली ट्रेंड चेंज लेवल्स का यूज कर सकते हैं। कौन-कौन से स्टॉक इसके अंदर आ रहे हैं, एनुअल का मैं आपको बता देता हूँ। राइट क्लिक कीजिए, एनालिसिस, एक्सप्लोर, ये देखिए ये वाले स्टॉक्स आपके एनुअल के ट्रेंड चेंज लेवल है। ये मैंने Website पे भी डाल के रखा है, इसका लिंक मैं डाल दूँगा, पर ये स्टॉक का एनुअल ट्रेंड चेंज लेवल है 2428, एम्फेसिस का है, सिप्ला का, ये देखिए वन मिनट, इसको मैं डेली में कर देता हूँ। हाँ, तो ये एनुअल ट्रेंड चेंज लेवल्स आ जाएँगे। सिप्ला का देखिए, सिप्ला ये देखिए, इसमें एनुअल और मंथली दोनों आसपास है। तो जब भी ये कॉम्बिनेशन बन जाता है, जब एनुअल और मंथली आसपास होते हैं, तब आपको एक बड़ा मुँह दिखता है। ये देखिए सिप्ला ने दोनों को तोड़ा, ये कितनी अच्छी फॉल दी थी। अभी भी इसके आसपास ही घूम रहा है, तो हमें ये ट्रेड लेने का, इसमें I think I am expecting some explosive move. Divi's Lab हुआ, तो हर स्टॉक का आपका एनुअल और मंथली ट्रेंड चेंज लेवल आ जाएगा। ये मंथली था इसका, इसके ऊपर गया, एनुअल के ऊपर जाके इसने अच्छी रैली दी है। तो इस तरह से आप कोई भी स्टॉक का, मतलब आप जैसे सुजलॉन हुआ, मतलब you know any stock का आप ये सिंपल सी कैलकुलेशन है, उससे आप यूज कर सकते हैं। ये देखिए इसका ये एनुअल था, एनुअल के ऊपर ही चल रहा है। तो अब आप अगर आप लॉन्ग है इस स्टॉक में तो इसका मंथली 34 का आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। और जैसे आर ई सी लिमिटेड हुआ, जो अभी फेवरेट है मार्केट के, ये देखिए एग्जैक्टली एनुअल से टर्न किया है इसने, 261 था इसका एनुअल ट्रेंड चेंज लेवल और वहीं से टर्न करके ये ऊपर ही जा रहा है। अब आप लॉन्ग है इसमें कैश के अंदर, तो इसका स्टॉप अभी आपका दिसंबर का इसका next monthly trend change level होगा, तो वहां पे आप ट्रेल कर सकते हैं। दिसंबर का आपको कैलकुलेट करना है तो आप क्या करेंगे, वापस 1 से 9 तक का ओपन हाई लो क्लोज आप नोट करके उसका एवरेज निकाल के कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल टेक्निक है जिसका हम यूज करके you know market में आप एक अच्छे अपमूव कैश स्टॉक जो भी है आपका कैश स्टॉक उसका आप यूज करके कर सकते हैं। सो दैट्स अबाउट इट. कोई भी डाउट क्वेश्चन हो तो आप जरूर मेरे से पूछिए एंड होपफुली uh, आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। Thank you very much. Stay disciplined.